Assalamu alaikum dear students. Dear students, today's our topic is jurisdiction of Supreme Court. यानी supreme court का दायरा कहाँ कहाँ तक फैला हुआ है और वी कैन से कि supreme court कहाँ कहाँ पे जजमेंट दे सकता है। तो प्यारे बच्चों, our supreme court or we can say the Indian Supreme Court is one of the most powerful courts anywhere in the world. यानी दुनिया के जितने भी बड़े बड़े supreme कोर्ट्स हैं उनमें से इंडियन supreme court को भी गिना जाता है। यानी अगर हम देखेंगे कि दुनिया में अगर 10 बड़े सुप्रीम कोर्ट्स हैं तो उन 10 में इंडियन supreme court भी एक माना जाता है। मगर जो हमारे इस supreme court की जूरिडिक्शन है, इट्स जूरिडिक्शन और its functions are within the limitations imposed by the constitution. यानी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने जो इसके लिए लिमिटेशंस रखी गई है तो उसकी फंक्शंस जो है वो within the limitations which are imposed by the constitution, उन लिमिटेशंस के अंदर इन हमारे इस supreme court को काम करना पड़ता है। हमारा supreme court या हमारी जुडिशरी जो है वो इंडिपेंडेंट जुडिशरी है। उसका ये मतलब नहीं है कि वो अकाउंटेबल नहीं है। यानी हमारी जो supreme court है या हमारी जो जुडिशरी है वो दुनिया की बड़ी बड़ी जुडिशरियों में एक जुडिशरी है या दुनिया के बड़े बड़े सुप्रीम कोर्ट्स में एक supreme court है। और हमारी जो supreme court है उसकी जो जूरिडिक्शन है वो लिमिटेशंस के अंदर है, those limitations which are imposed by the constitution. यानी कॉन्स्टिट्यूशन ने जो हद रखे हैं उन हदूद के अंदर हमारे इस जुडिडी हमारे इस supreme court को काम करना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि हम इसकी इंडिपेंडेंस को देखेंगे कि ये आज़ाद है मगर अकाउंटेबल नहीं है, बल्कि ये जो हमारा supreme court है ये अकाउंटेबल भी है। ये supreme court जो है इसकी जो जूरिडिक्शन है वो स्पेसिफिक जूरिडिक्शन है और we can say scope of the powers. The Supreme Court है स्पेसिफिक जूरिडिक्शन और स्कोप ऑफ द पावर्स। क्या कहाँ कहाँ इसकी जूरिडिक्शन है? ओरिजिनल जूरिडिक्शन है, रिट जूरिडिक्शन है, अपीलेट जूरिडिक्शन है, एडवाइजरी जूरिडिक्शन है एंड स्पेशल पावर्स है। तो जब हम इसका स्ट्रक्चर देखते हैं, जब हम इसको देखते हैं तो हमें जब ओरिजिनल जूरिडिक्शन मिलता है तो ओरिजिनल जूरिडिक्शन में क्या काम कर सकता है हमारा supreme court? ओरिजिनल जूरिडिक्शन में it can settle the disputes between centre and the states and between the states, यानी ऐसे डिस्प्यूट्स को सुलझाता है जो सेंटर और स्टेट के दरमियान होंगे और ऐसे डिस्प्यूट्स को भी सुलझाता है जो स्टेट और स्टेट के दरमियान होते हैं। उसके बाद इसकी रिट जूरिडिक्शन होती है, जैसे कि आपने आर्टिकल 32 में देखा होगा, मैंने पढ़ाया आपको कि आर्टिकल 32 कहता है कि हमारी जो supreme court है उसके पास पावर्स है कि he can issue the writs like habeas corpus, like mandamus, like prohibition, like certiorari, और ये हमारे फंडामेंटल राइट्स को भी प्रिवेंट कर सकता है। ये आर्टिकल 32 में है। ओके, उसके बाद है अपीलेट जूरिडिक्शन। अपीलेट जूरिडिक्शन क्या है? Tries appeal from lower court in civil, criminal and constitutional cases. अगर कोई लोअर कोर्ट से कोई अपील आती है सिविल केस में या क्रिमिनल केस में या कॉन्स्टिट्यूशनल केस में, उसकी सुनवाई भी वो कर सकता है। यानी अगर कोई मसला लोअर कोर्ट में हल नहीं हुआ होगा, उसके बाद हाई कोर्ट में हल नहीं नहीं हुआ होगा और उसके बाद अपील जब जाती है supreme court में तो वो उसकी अपील को भी मद्देनज़र रखता है। ठीक है, उसके बाद है advisory, advisory jurisdiction. Advisory jurisdiction जो है वो आर्टिकल 143 है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने आर्टिकल 143 में ये प्रोविज़न रखा है कि our Supreme Court can give advices to the President on matters involving questions of public importance. जब कभी पब्लिक इम्पोर्टेंस का कोई मसला होगा तो उसमें एडवाइज कर सकता है प्रेसिडेंट को supreme court. ओके, उसके बाद है special powers, even grant special leave, appeal from any judgment or matter passed by any court in the territory of India. यानी अगर कोई भी जजमेंट लोअर कोर्ट ने दिया होगा तो अगर उसकी अपील, उसकी पिटिशन supreme court में जाती है तो supreme court उस पे भी नज़रसानी कर सकता है। यानी लोअर कोर्ट के फैसले को बदल भी सकता है, लोअर कोर्ट के फैसले को चेंज भी कर सकता है, लोअर कोर्ट के फैसले को बरकरार भी रख सकता है जब कभी भी उसके पास वो पिटिशन आती है। यानी लोअर कोर्ट में अगर कोई केस हल न हुआ होगा तो वो उसकी पिटिशन supreme court में भी जा सकती है। ओके तो ये जो हमारे पास ये पांच जुरिडिक्शंस है, यानी original, writ, appellate, advisory and special petition, इनको हमें इस चैप्टर में एक एक करके डिस्कस करना है। तो सबसे पहले हम ओरिजिनल जुरिडिक्शन को डिस्कस करेंगे। तो ये ओरिजिनल जुरिडिक्शन, आप पहले इस वर्ड को समझ लीजिए, ओरिजिनल प्लस जुरिडिक्शन। जुरिडिक्शन यानी दायरा, ओरिजिनल यानी ओरिजिनल दायरा क्या है, बुनियादी दायरा जो है supreme court को, supreme court का वो क्या है। ओरिजिनली supreme court को किस चीज़ के लिए बनाया गया है, बुनियादी तौर अगर हम देखेंगे तो कौन से केसेस supreme court में जाने चाहिए। ओके, तो ओरिजिनल जुरिडिक्शन हम उसी को कहते हैं। ओरिजिनल जुरिडिक्शन में हम देखते हैं cases that can be directly considered by the Supreme Court without going to the lower courts before that, यानी ऐसे केसेस को वो कंसिडर करता है डायरेक्टली जो लोअर कोर्ट में न गए होंगे, इससे पहले लोअर कोर्ट में न गए होंगे, यानी जो केसेस लोअर कोर्ट्स में हल नहीं होते ऐसे केसेस supreme court में हल होते हैं। यानी अगर हम देखें जो ये original jurisdiction of the Supreme Court है, इसको हम इस्टेब्लिश इसलिए करते हैं as an umpire in all disputes regarding federal federal matters, यानी फेडरल मैटर्स में, यानी जो फेडरल मैटर्स होते हैं उनमें जितने भी डिस्प्यूट्स होते हैं उन डिस्प्यूट्स को हल supreme court ही करता है। यानी फेडरल मैटर्स, फेडरल मैटर्स क्या होते हैं? फेडरल मैटर्स का मतलब होता है स्टेट और स्टेट के दरमियान अगर कोई मसला हो, पैदा होता है और स्टेट और सेंटर में अगर कोई मसला पैदा होता है तो ऐसे मसलों को supreme court ही सुलझाता है। मान लो अगर ये पूरी कंट्री है, ओके, तो इसमें ये जो है ये मान लो ये स्टेट्स है, एक दो तीन या दस पंद्रह बीस ये स्टेट्स है, ओके, और स्टेट्स में जो होते हैं डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं, ओके, ये छोटे छोटे दायरे जो मैंने दिखाए हैं ये मान लो ये डिस्ट्रिक्ट्स है, और ये जो बड़ा दायरा है ये मान लो स्टेट है, और ये सबसे बड़ा दायरा जो है ये इसको आप कंट्री मान लो। तो कंट्री, कंट्री में स्टेट, स्टेट्स में और फिर डिस्ट्रिक्ट्स। तो जो डिस्ट्रिक्ट के केसेस होते हैं वो डिस्ट्रिक्ट में सुल, सुल, सुलझते हैं, और जो स्टेट के केसेस होते हैं वो स्टेट में सुलझते हैं। मगर जब कभी भी अगर इस स्टेट को इस स्टेट के साथ कोई मसला होगा, कोई डिस्प्यूट होगा, या इस स्टेट को इस स्टेट के साथ कोई डिस्प्यूट होगा, या इस सेंटर को इस स्टेट के साथ कोई डिस्प्यूट होगा तो ऐसे डिस्प्यूट्स को जो है वो हम फेडरल मैटर्स कहते हैं और ऐसे मैटर्स को हल करता है हमारा supreme court. ओके, तो फेडरल कंट्री में क्या होता है? फेडरल कंट्री में जो लीगल डिस्प्यूट्स होते हैं they they are bound to arise, they are bound to arise. जो लीगल डिस्प्यूट्स होते हैं वो तो आते ही रहते हैं। कहाँ? Between the union and the states, union और स्टेट्स के दरमियान, या अमंग द स्टेट्स देमसेल्व्स, या स्टेट और स्टेट के दरमियान ऐसे डिस्प्यूट्स उठते ही रहते हैं। कहाँ? यूनियन और स्टेट्स में और स्टेट्स और स्टेट्स में। जैसे कि अगर यूनियन यानी अगर सेंटर कोई काम करना चाहता है कोई किसी स्टेट में, अगर स्टेट की मर्ज़ी नहीं होगी ऐसे काम में तो डिस्प्यूट पैदा होता है। अगर स्टेट कोई काम करना चाहता है और सेंटर की इसमें मर्ज़ी नहीं होगी तो डिस्प्यूट पैदा होता है। या कभी कभार कोई झगड़ा दो स्टेट्स के दरमियान होता है, यानी किसी वक्त पानी के ऊपर, किसी वक्त बिजली के ऊपर कोई भी डिस्प्यूट पैदा होता है, तो ऐसे डिस्प्यूट्स स्टेट्स खुद हल नहीं कर सकते। क्योंकि अगर मान लो अगर पंजाब और राजस्थान के दरमियान किसी रिवर के ऊपर कोई झगड़ा होगा तो वो दोनों स्टेट्स उसको हल नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि पंजाब अपनी तरफ राय लेगा और राजस्थान अपनी तरफ राय लेगा। तो ऐसे डिस्प्यूट जो होते हैं, ऐसे फेडरल मैटर्स जो होते हैं, ऐसे फेडरल मैटर्स को supreme court ही हल कर सकता है। इसी तरह अगर कोई चीज़ सेंटर और स्टेट के दरमियान होंगे तो सेंटर और स्टेट के दरमियान भी स्टेट का हाई कोर्ट मसला हल नहीं कर सकता है। ऐसे मसलों को कौन हल करता है? Supreme court. तो यही therefore original jurisdiction has the power to resolve such cases. ऐसे केसेस को हल करने का इख्तियार supreme court के पास होता है। Okay, why why original jurisdiction? ये ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन क्यों है supreme court के पास? क्योंकि there is no parallel institution to the Supreme Court, no institution is parallel to the Supreme Court. क्योंकि हमारे इंडिया में supreme court के बराबर कोई कोर्ट और नहीं है। स्टेट कोर्ट्स अलग होते हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स अलग होते हैं, मगर supreme court के पैरेलल में कोई और supreme court नहीं होता है। तो इसी तरह अगर हम अमेरिका की बात करेंगे, अमेरिका भी एक फेडरल कंट्री है। अमेरिका में अगर कोई स्टेट है उसका अल, अपना supreme court है, वो पूरी स्टेट पे काबू कर सकता है, और दूसरे स्टेट में अलग supreme court है तो वो उसका आ, मसला आ, उस स्टेट का मसला देखता है। यानी यहाँ पे जो इंडिया है, इंडिया पूरी तरह से फेडरल नहीं है। इंडिया थोड़ी बहुत जो इंडिया है वो झुका हुआ है, यानी क्वाजी फेडरल है। यहाँ पे सेंटर में ज़्यादा पावर्स है बनस्बत के स्टेट्स के, यानी वहाँ पे स्टेट्स, यहाँ पे जो है स्टेट्स सेंटर के अंडर काम करते हैं। यानी यहाँ पे स्टेट्स पे ज़्यादा राज कौन करता है? सेंटर राज करता है। यानी यहाँ पे supreme court जो है वो स्टेट्स के भी डिस्प्यूट्स देख सकता है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि there is no institution parallel to the Supreme Court. That is why ori- original jurisdiction is to uh, uh, to resolve the disputes between the states and the center and states and states themselves. Okay. It is called original jurisdiction because the Supreme Court alone has the power to deal with such cases. सिर्फ ओरिजिनल जुरिडिक्शन हम इसलिए इसको हम कहते हैं क्योंकि सिर्फ supreme court के ही पास ये पावर्स है कि वो ऐसे मसलों को सुलझा सके। In this capacity the Supreme Court not just settles disputes but also interprets the powers of union. इतना ही नहीं है कि ये आ, बस स्टेट और स्टेट के दरमियान जो डिस्प्यूट है उसको हल करेगा, बल्कि ये इंटरप्रेट करता है कि पावर्स ऑफ यूनियन यानी स्टेट के पास पावर्स क्या है और सेंटर के पास पावर्स क्या है। यानी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने जो पावर्स स्टेट को रखे हैं और जो पावर्स यूनियन को रखे हैं, सेंटर को रखे हैं, इन चीज़ों को इंटरप्रेट भी supreme court ही करता है। यानी एक तो ये आ, इसकी ये जो कैपेसिटी है कि ये सिर्फ डिस्प्यूट ही सेटल नहीं करता है, बल्कि it also interprets the powers of union and state government as laid down in the constitution. यानी कॉन्स्टिट्यूशन में जो पावर्स रखे गए हैं स्टेट को और सेंटर को, उनको भी समझाता है जब कभी भी ऐसा मसला आता है। Okay, this was the jurisdiction of Supreme Court. तो इसमें हमने पह, पहली जुरिडिक्शन जो थी ओरिजिनल जुरिडिक्शन, आज हमने इसको देखा। तो इंशाअल्लाह अगले वीडियो में हम बाकी जो जुरिडिक्शन है यानी writ, appellate, advisory and special, उनको देखेंगे। Thank you.